हरे कृष्णा। भगवद गीता की इस वीडियो में हम शुरू करेंगे 18वें अध्याय का 51वां श्लोक 18.51। जैसा मैंने पिछली वीडियो में डिस्कस किया कि तीन श्लोक एक साथ प्रभुपाद जी ने क्लब किए हैं और उनमें भगवान बेसिकली भक्तों के गुण बता रहे हैं। सो, भगवान बता रहे हैं किसे आत्म साक्षात्कार का पद प्राप्त होता है, यानी मोक्ष, जो आत्मा को समझ सकता है, आत्मा में स्थित हो सकता है। सो, ईमानदारी से अगर मैं बोलूं तो भगवान ये बातें पहले भी कई अध्यायों में कई बार बता चुके हैं। मुझे याद है एक बार मैं प्रभुपाद जी के बारे में कुछ पढ़ रहा था, तो एक शिष्य जो नया रहा होगा उसने प्रभुपाद जी को कहा, आप अपने लेक्चर में रोज कुछ बातें रिपीट करते हो, आप कुछ नया बताया करो। प्रभुपाद जी ने कहा रोज इसलिए रिपीट करना पड़ता है क्योंकि अभी तुम्हें समझ में नहीं आया है। फिर प्रभुपाद जी ने कहा मैं क्या रिपीट करता हूं, उसने जो बताया। फिर प्रभुपाद जी ने उससे पूछा तुम्हें ये समझ में आ गया है, कैन यू रियलाइज इट, आप इसको महसूस करने लगे हो? तो उसने कहा नो। बोले फिर जब तक आप इस बात को रियलाइज नहीं करोगे मुझे तो बार बार बोलना पड़ेगा। अब देखा जाए तो भक्त में जो क्वालिटीज होनी चाहिए, मैं फिर बोल रहा हूं, बार बार इस बात को बोल रहा हूं, पूरी भगवत गीता खत्म होने को आई, अब भगवान लास्ट में सब चीजें बार बार रिपीट कर रहे हैं कि ये क्वालिटीज आप में होनी चाहिए। मैं फिर बोल रहा हूं, इसमें मैं कुछ नया नहीं बता पाऊंगा, भगवान ने कुछ नया लिखा नहीं, ये सब बातें भगवत गीता में पहले भी आ चुकी हैं। लेकिन एक बार जैसे मैंने कहा ना, क्लास खत्म होती है तो एक अच्छा टीचर जो कुछ उस क्लास में पढ़ाया होता है उसको रिपीट करता है, और ये तो पूरा सिलेबस है, तो पूरा सिलेबस अब खत्म हो रहा है अठारहवें अध्याय में। तो भगवान अब अर्जुन को वो सब बातें रिपीट कर रहे हैं। क्या रिपीट कर रहे हैं? कि अपनी बुद्धि से शुद्ध होकर, शुद्ध होना बहुत जरूरी है। बुद्धि शुद्ध होगी तो वो एटलीस्ट फोकस करेगी कि मन भी शुद्ध विचार रखे, मन भी शुद्ध कर्म करे। मन से भी तो कर्म होते हैं, मन में विचार आते हैं, मन ही हमें इंस्पायर करता है। और फिर कई बार मन और बुद्धि का इस्तेमाल करके हम इंद्रियों को यूज करते हैं, जिसमें हम कुछ भी बोलते हैं, खाते हैं, चलते हैं, सोते हैं, जागते हैं। तो शुद्ध बुद्धि बहुत जरूरी। धैर्यपूर्वक मन को वश में करना। मन कहाँ वश में होता है? पूरा भगवत गीता में स्वयं भगवान ने कहा कि हाँ मैं मानता हूं कि मन बहुत चंचल है, तो धैर्य की जरूरत है। और धैर्य पूर्वक शब्द यूज किया है।
यानी मन को वश में करने में एफर्ट करना पड़ेगा। इंद्रिय तृप्ति के विषयों को त्याग कर, इस पर क्या ही बोलूं, राग और द्वेष से मुक्त होकर, राग और द्वेष ये पहले अध्याय के पहले shlok से चल रहा है, राग और द्वेष से मुक्त होना है। राग होता है मेरा, मेरे, जो कुछ मिले मुझे मिल जाए। द्वेष होता है दूसरे को कुछ मिल गया जिसके लिए वो एलिजिबल भी था तो भी उससे ईर्ष्या की फीलिंग रखना, इसको ना मिल जाए, द्वेष। तो भगवान कह रहे राग और द्वेष से मुक्त होकर जो व्यक्ति एकांत स्थान में वास करता है, एकांत का मतलब फालतू की जगहों पे नहीं जाता। एकांत का मतलब जरूरी नहीं कि भगवान कह रहे हैं कि वृंदावन मथुरा में जाके वास करो, हरिद्वार में वास करो। एकांत का मतलब अपने में रहता है और ऐसी जगह पे रहता है जो भक्ति के अनुकूल है, ना कि हमें भीड़ भाड़ पार्टी शार्टी है, टाइम वेस्ट, जगह का प्लेस, ऐसी जगह पे नहीं होता है वो। थोड़ा खाता है, इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ भी खा लेता है, जहां तक हो सके भोग लगा के ही भगवान का भोजन कर रहा है, है ना, प्रसादम ही लेता है। थोड़ा खाते का मतलब ये है। और हाँ, थोड़े खाने का मतलब थोड़ा खाना भी है, ये नहीं है कि आठ चपाती बैठ के खा रहे हैं। अगर पहले ऐसा था भी तो अब थोड़ा सा तो त्याग और you know उस तरह का जीवन होना चाहिए। तो हम जो टोटल फूड की क्वांटिटी ले रहे हैं वो भी थोड़ी तो कम करनी चाहिए। फिर शरीर, मन और वाणी को वश में रखता है। वाणी, इसमें मैं कहूँगा मन को वश में करानी तो वाणी वश में ना आएगी, तो वाणी भी वश में करनी बहुत ज़रूरी है। वाणी की तपस्याएं हम सत्रहवें अध्याय में पढ़ चुके हैं, अब चाहे तो वहाँ जाके रिपीट कर लें। भगवान सब चीज़ें अब संक्षेप में दोबारा बोल रहे हैं। शरीर, मन और वाणी को वश में रखना है। सदैव समाधि में रहता है। समाधि में रहने का मतलब भी फिर वो नहीं है जो हम समझते हैं। समाधि में रहने का मतलब है अपनी इंद्रियों को कंट्रोल करके रखना, पूरी तरह से फोकस्ड, शांत, स्थिर। एक था ना वो दूसरे अध्याय में, स्थित प्रज्ञ, हिलता नहीं, विचलित नहीं होता, समाधि में रहता है। पूर्णतया विरक्त, विरक्ति बहुत जरूरी। फिर मिथ्या अहंकार, मिथ्या शक्ति, मिथ्या गर्व, इन सब चीजों से मुक्त रहता है। अहंकार के बारे में हमने कितनी बार चर्चा कर ली है। भगवान नहीं चाहते आप में किसी तरह का अहंकार हो। भगवान चाहते हैं कि मेरा भक्त एक सरल व्यक्ति हो। मिथ्या शक्ति, मिथ्या गर्व, फिर काम क्रोध, इससे मुक्त हो। काम कितना आप जानते हो महत्वपूर्ण है, किस सेंस में महत्वपूर्ण है कि ये नहीं होना चाहिए, है ना। अगर हमारे अंदर काम इच्छा बनी हुई है, अभी तक हमारे अंदर स्त्री और धन का लोभ, स्त्री और धन का लालच भरा हुआ है, तो भक्ति करने में दिक्कत तो आएगी। फिर क्रोध, ये भी बहुत परेशान करता है। क्रोध होने पर एक्चुअली हम कभी भी कुछ भी बोलते हैं या कुछ भी करते हैं, फिर उसकी लंबी लंबी इम्प्लीकेशंस होते हैं जो कि भक्ति में स्थिरता को हिलाते हैं, विचलन पैदा करते हैं। तो इसलिए जहां तक हो सके अपने क्रोध को भी वश में करना होगा। भौतिक वस्तुओं के संग्रह से मुक्त है। सबसे बड़ी भौतिक वस्तु तो धन ही है। और फिर भी हमारे अलावा, इसके अलावा भी हमारे पास और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बहुत सारे लोग गोल्ड खरीदते रहते हैं, पता नहीं क्या काम आएगा उनके।
है ना। गोल्ड की वस्तुएं खरीदते रहते हैं और बहुत कुछ खरीदते रहते हैं जो कई बार बिल्कुल काम ही नहीं आता। तो ये है भौतिक वस्तुओं का संग्रह है, मिथ्या स्वामित्व की भावना से रहित है। भगवान ने पहले कह दिया सर्वलोक महेश्वरम, पांचवें अध्याय का उनतीसवां shlok. ये जितने भी लोग, जो कुछ भी नजर आ रहा है, सबका मालिक, सबका स्वामी मैं हूं। तो आप ये मान के चलिए कि फिलहाल आपके मकान की रजिस्ट्री आपके नाम है, कल किसी और के नाम थी और कल किसी और के नाम हो जाएगी, पक्का। ये तो पक्का ही है ना, ब्रिटिश साम्राज्य खत्म हो गया, आप क्या चीज़ है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये मिथ्या स्वामित्व की भावना छोड़ देनी चाहिए कि मैं मालिक हूं, मैं मालिक हूं। हमें ये भावना होनी चाहिए कि फिलहाल इस प्रॉपर्टी का मैं केयर टेकर हूं, कल कोई और हो जाएगा। तो फिर इतना दुख नहीं होगा मरते समय कि हाय मेरी प्रॉपर्टी मैंने इतनी मेहनत से बनाई थी। करते रहो मेहनत, वो आपकी इच्छा है, है ना। भगवान कह रहे हैं जो शांत है, ये सारी क्वालिटीज जिसमें है, वो निश्चय ही आत्म साक्षात के पद को प्राप्त होता है, यानी मोक्ष को प्राप्त करता है, भगवान के धाम जाने के लिए एलिजिबल है। मैंने बहुत डिटेल में चर्चा नहीं की क्योंकि पहले ही हम ये सब चीज़ें पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं, समझ चुके हैं। हरे कृष्णा।